सो फाइनली खुश खबरी ये है के ओमाई गॉड टू के सेंसर बोर्ड ने रिलीज कर दिया है और इसको ए सर्टिफिकेट दिया गया है बिल्कुल ए सर्टिफिकेट दिया गया है क्योंकि इस मुवी में अडल्ट एजुकेशन पर बहुत सारी बातें बताई जाएंगी इसी वज़े से इसको ए सर्टिफिकेट दिया गया है ए सर्टिफिकेट का मतलब है अडल्ट तो इस मुवी में कुछ ऐसे भी सीन है जो हमें मेचुरली हैंडल करने पडेंगे और हाँ जितनी भी चेंजिस की हैं ज्यादाता डायलाग्स की चेंजिस हुई हैं और मुवी का ड 40 सेकंड्स का होगा और वो भी वाइस ओवर के साथ। डिसकलेमर वाइस ओवर के साथ इस वज़े से दिखाया जाएगा क्यूंकि अक्सर लोग जब भी मुवी का कोई डिसकलेमर आता है तो ज्यादातर यहां तो मुबायल में बिजी हो जाते हैं यहां आपस में गपशप करन रहे थे और लेकिन सेंसर बोर्ड ने बोला भाई ना भाई ना ऐसा तो ना होने देंगे हमरे इंडिया के लोग यह न समझ सकेंगे तो अक्षे कुमार शिव जी का मेसेंजर के तोर रॉल करेंगे तो होगा यह जो मैं कॉंसेब्ट था मूवी का वो तो बिलकुल हटा ही द जिस हुई है जैसे शिव जी के बात वाला सीन वो भी काड़ दिया गया है और किसी प्लेस का डारेक्ट नाम नहीं लेंगे ले सकते क्योंके मूवी उज्जेन में शूट हुई है पहले जो स्टोरी थी वो रियल थी अब टोटल स्टोरी फिक्शनल कर दी है और जो रियल इंस खाया गया है कि जज्ज को किसी के साथ सेलफी लेते हुए तो वो वाला सीन भी रिमूव कर दिया है और ऐसे करते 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 टोटल 27 चेंजिस कर दी हैं अब मैं ये सोच रहा हूँ तो क्या अब मूवी पहले वाला दम होगा मुझे तो नहीं लगता कि अब पहले वाला दम होगा वैसे लोग देखेंगे तो वो किलिरली ही समझ जाएंगे कि जो लिप सिंग है मैच नहीं हो रही क्योंके डायलाग्स तो रिमूव कर दियें चेंज कर दियें तो लोग उस बात को पकड़ लेंगे और मुझे 100 परसंट यहीं लगता है कि इसका बहुत ही मीम्स बनें तो फाइनली यह मूवी आ रही है 11 अगस्ट को और ऐसा नहीं है कि सिर्फ 11 अगस्ट को अक्षे कुमार सर की मूवी आ रही है ओमाई गॉड टू और हमारे फैवरिट स्टार सनी ज्योल उसकी मूवी भी आ रही है गदर टू तो आप पहले कौन सी मूवी देखने जाएंग अगस्ट को और हमारे बाएंगा रही है